बगड़ावत भारत कथा भाग 29। तलावत खां ने रानाजी को कैद कर अपने साथ ले जाते समय रास्ते में शोभादे को, जो पुरोहित की लड़की होती है, उसको भी पकड़ लिया। खरनार के बादशाह को रावजी ने कहा, तू शोभादे को छोड़ दे। बादशाह ने कहा कि मैं शोभादे को एक शर्त पर छोड़ दूंगा, तुम मेरा निकाह तारादे से करा दो। बादशाह एक लोहे का पिंजरा बनाकर रावजी को बंद कर लेता है और शोभादे से निकाह कर लेता है और उन दोनों को साथ लेकर खरनार वापस चला जाता है। जब तारादे को पता चलता है कि तलावत खां बाबा साहब रावजी को कैद कर ले गया है, तब तारादे सांडीवान के हाथ भीलों की खाल में अपने भाई भूनाजी को संदेश भेजती है कि भूनाजी मैं बहुत बीमार हूँ और अगर आखिरी समय मुझसे मिलना हो तो जल्दी से आ जाओ। तारादे दूसरा परवाना दियाजी और कालूमीर को लिखती है कि बाबा रावजी को खरनार का बादशाह पकड़ ले गया है। उधर भूनाजी धाधु भील को मारकर वहां से अपनी बोर घोड़ी को छुड़ाकर साथ लेकर रान वापस आते हैं। तारादे भूनाजी को सारी बात सुनाती है कि तलावत खां सात समुद्र पार रावजी को कैद कर ले गया है। विनती करती है कि उन्हें छुड़ाकर लाएं। भूनाजी तारादे को कहते हैं कि अगर तू मुझे भीलमाल में ही पूरा समाचार लिख भेजती तो मैं बादशाह को रास 81/129 रू लेता, लेकिन तूने तो अपनी बीमारी का समाचार भेजा था और पर रावजी के सारे उमराव तो यही वापस आ गए थे, उन्होंने तलावत खां को क्यों नहीं रोका। तारादे तब भूनाजी को बताती है कि वे सब तो महल में छिप कर बैठ गए थे। इस पर भूनाजी कहते हैं कि तारादे अब तक तो तलावत खां ने उन्हें मार दिया होगा, अब जाने से क्या फायदा, और सात समुद्र पार इतनी सारी सेना हाथी घोड़ों को लेकर जाना भी मुमकिन नहीं है। रानी सांखली भूनाजी को ताना कसती है कि भूनाजी आप मेरे जाए नहीं हो, इसलिए आप नहीं जाना चाहते हैं, आपको रान का राज ज्यादा प्यारा है। रानी सांखली का उलाहना सुनकर भूनाजी जाने के लिए तैयार हो जाते हैं और बहादुर सैनिकों का चुनाव कर उमरावों, सरदारों और राजाओं को इकट्ठा करते हैं। दियाजी, कालूमीर, टोडा के सोलंकी और पिलोदा ठाकुर को संदेश भेजते हैं कि रावजी को खरनार के बादशाह की कैद से आजाद कराने के लिए हम सबको साथ साथ काबुल चलना होगा। भूनाजी तलावत खां खिलजी से युद्ध करने के लिए रानी सांखली से विदाई लेते हैं। वह भूनाजी की आरती करती है और तिलक लगाकर विदा करती है। भूनाजी की फौज खरनार के बाहर समुद्र के किनारे पहुंच जाती है। भूनाजी अपनी बोर घोड़ी को कहते हैं कि हम दोनों को यह समुद्र लांघ कर अकेले ही खरनार पहुंचना होगा, इतने सारे सैनिक समुद्र लांघ कर कैसे जाएंगे। घोड़ी कहती है कि भूनाजी गढ़कोटे होते तो मैं जरूर चढ़ जाती, मगर पानी तो मैं नहीं लांघ सकती। तब भूनाजी बन्ना चारण से कहते हैं कि मैंने माताजी को वचन दिया है तो बाबाजी को छुड़ाने तो जाना ही पड़ेगा, लेकिन इस समुद्र को कैसे पार किया जाए। बन्ना चारण कहता है, भूनाजी भगवान देवनारायण का ध्यान कीजिए, वे ही इस समस्या को हल करेंगे। भूनाजी स्नान ध्यान कर देवनारायण को याद करते हैं। देवनारायण भूनाजी की सहायता के लिए भैरूजी को भेजते हैं। भैरूजी आते हैं और पानी में पत्थर का रास्ता बना देते हैं।
भूना जी की फौज पानी के ऊपर के रास्ते पर चल पड़ती है। सात समुद्र को पार कर भूना जी अपनी फौज के साथ खरनार पहुंच जाते हैं। भूना जी खरनार के बादशाह पर हमला कर महल में जाकर उनको पकड़ लेते हैं। भूनाजी खरनार के बादशाह को मारने ही वाले होते हैं कि बीच में शोभादे आ जाती है और भूनाजी से कहती है कि दादा ये जैसे भी है अब मेरे पति हैं, आप इनको छोड़ दीजिए। भूनाजी तारादे की तरह शोभादे को भी अपनी बहन मानते थे, इसलिए खरनार के बादशाह को माफ कर जीवित छोड़ देते हैं और राव जी को कैद से छुड़ाकर वापस रान की तरफ रवाना होते हैं। जब भूनाजी राव जी को साथ लेकर रान पहुंचते हैं तो रानी जी भूनाजी और राव जी की आरती करती हैं। रान में वापस खुशियां लौट आती हैं। राताकोट में घी के दिए जल उठते हैं। इधर अजमेर में जब राजा बिसलदेव जी को पता चलता है कि देवनारायण ने मालवा से वापस आकर खेड़ा चौसला नामक गांव बसा लिया है, तब वह बहुत ही नाराज होते हैं और साणीवान के हाथ देवनारायण के नाम संदेश भेजते हैं कि मेरी आंखों के सामने पले बड़े बालक टाबर ने गांव बसा लिया और हमको खबर भी नहीं करी, अब आकर इसकी करनी भरो। और साथ ही यह भी लिखते हैं कि मेहंदू जी को हमने छोटे से बड़ा किया था और इसको बटूर के थानेदार बनाया था, इसके पीछे जो खर्चा हुआ था वो भी हमें लौटाओ। देवनारायण बिसलदेव जी का संदेश पढ़कर छोछू भाट को लेकर अजमेर की ओर रवाना होते हैं। जैसे ही देवनारायण के घोड़े नीलागर के पांव की टान पे अजमेर शहर में पड़ती है, वैसे ही बिसलदेव जी का राज धूजने खिलने लग जाता है। देवनारायण बाहर ही रुक जाते हैं और छोछू भाट अजमेर की कचहरी में जाकर बिसलदेव को बताता है कि देवनारायण पधारे हैं। देवनारायण फिर अजमेर के महल का कांगड़ा तोड़ते हैं। बिसलदेव जी देखते हैं कि देवनारायण तो बहुत बलवान है, कहीं ये महलों में आ गए तो महल टूट जाएगा। वो अपने दानव भैंसासुर को बुलाते हैं और कहते हैं कि भैंसासुर एक 11 वर्ष का टाबर नीलागर घोड़े पर सवार अजमेर में आया है, जाकर उसे खा जाऊं।